Good morning all of you. आज टेलीविज़न प्रोडक्शन की दूसरी क्लास है ये। तो इस क्लास में हम बात करेंगे कि टेलीविज़न प्रोडक्शन क्या होता है, इसके कौन कौन से प्रारूप होते हैं। जैसे कि आप सीरियल की बात करते हैं कि सीरियल हो सकता है, धारावाहिक, या फिर डॉक्यूमेंट्री हो सकती है, शॉर्ट फिल्म हो सकती है, टेलीफिल्म हो सकती है, टैलेंट शो हो सकता है, गेम शो हो सकता है। तो इसके बहुत सारे फॉर्मेट हैं। तो उन फॉर्मेट्स के बारे में हम बात करेंगे और साथ ही उसके उद्देश्यों पर भी बात करेंगे कि टेलीविज़न प्रोडक्शन किस उद्देश्य से किया जा रहा है, ये पता होना बहुत ज़रूरी होता है। इसी के आधार पर आप अपनी लक्षित जनता या टारगेट ऑडियंस का चुनाव करते हैं कि किस जगह पे इसको प्रसारित कराना है, किस चैनल पे प्रसारित कराना है, या किस जनता के लिए हम बना रहे हैं, और उसी के आधार पर आप इस तरह के कार्यक्रम बनाते हैं। आप सरल शब्दों में कह सकते हैं कि अगर टेलीविज़न के लिए निर्माण कर रहे हैं तो मुख्य रूप से audio, video, graphics, text, animation, इन सबको मिला के जो निर्माण होता है, जो कार्यक्रम बनता है, जिसमें कि आपको ऑडियो भी मिलती है, वीडियो भी मिलती है, टेक्स्ट भी मिलता है, ग्राफिक्स भी मिलता है, एनिमेशन भी मिलता है, और उसको एडिट करके एक कार्यक्रम बनाया जाता है और उस कार्यक्रम को आप कह सकते हैं कि टेलीविज़न के लिए निर्माण हो रहा है या टेलीविज़न के किसी कार्यक्रम के लिए निर्माण हो रहा है। अब टेलीविज़न के जो कार्यक्रम होते हैं उनके उद्देश्य अलग-अलग होते हैं और साथ ही उनके निर्माण के कारण भी अलग-अलग होते हैं, क्योंकि टेलीविज़न कार्यक्रम निर्माण काफ़ी महंगा होता है और बहुत सारे लोगों की इसमें ज़रूरत होती है जो अपने अपने क्षेत्र में बहुत एक्सपर्ट होते हैं, जैसे कि डायरेक्टर है, प्रोड्यूसर है, फ्लोर मैनेजर है, लाइट असिस्टेंट है, लाइटिंग डायरेक्टर है, वीडियो एडिटर है, क्राउड कंट्रोलर है, है ना, कैमरा पर्सन है, मतलब बहुत सारे ऐसे दक्ष व्यक्ति मिलकर ही किसी टेलीविज़न कार्यक्रम के लिए कुछ निर्माण करते हैं। तब ये जानना ज़रूरी है कि भाई निर्माण क्या किया जाए और किसके लिए किया जाए, लक्षित जनता हमारी क्या है, कहाँ पे हमारा ये प्रोग्राम जो है प्रसारित होगा। इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर ही हम टेलीविज़न के कार्यक्रमों का निर्माण करते हैं। अब टेलीविज़न कार्यक्रम में जो सबसे पहला जो आता है वो वो कार्यक्रम होते हैं जो मनोरंजन प्रदान करने के लिए प्रस्तुत किए जाते हैं या बनाए जाते हैं। अब मनोरंजन की अगर बात करें तो अगर हम बात करें थोड़ा सा पहले से, और अगर 1984 से बात करें, जबकि दूरदर्शन का विकास बहुत तेज़ी गति से हुआ, तेज़ गति से हुआ, और सारे देश में टेलीविज़न का प्रसारण शुरू हो गया। ट्रांसपोंडर, ट्रांसमीटर्स हाई लगाए गए, जिससे कि लगभग लगभग देश के काफ़ी हिस्सों में, काफ़ी ज़्यादा हिस्सों में लगभग साठ प्रतिशत जनसंख्या में आप कह सकते हैं टेलीविज़न का प्रसारण शुरू हो गया था। तो उस समय जो मनोरंजन कार्यक्रम शुरू हुआ, उसमें एक दिन आप याद रखिएगा, सात जुलाई उन्नीस सौ चौरासी। सात जुलाई उन्नीस सौ चौरासी इसलिए कि उस दिन दूरदर्शन पर पहला धारावाहिक या सीरियल हम लोग आरंभ हुआ था, जिसके लेखक थे मनोहर श्याम जोशी जी और पी वासुदेव जो है इसके डायरेक्टर थे। तो इस धारावाहिक को देखने के लिए बहुत सारे लोगों ने टेलीविज़न खरीदा और वो जो हम लोगों की कहानी थी, तत्कालीन जो लोअर मिडिल क्लास था उसकी कहानी थी और जिसमें कि आप कह सकते हैं कि हर घर में एक ऐसा लड़का होता है, नौकरी नहीं मिल रही होती है, दहेज प्रथा की वजह से लड़कियों की शादी नहीं हो पाती थी। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि इसमें इतने रोचक अंदाज में पेश किया गया कि ये घर घर की कहानी बन गई और घर घर में इसको देखा जाने लगा। इसके जो पात्र थे, छुटकी, बड़की, लल्लू, मझली, है ना, ये सब घर घर में पसंद किए जाने लगे और ये सीरियल काफ़ी चल निकला। उसके बाद आप ये कह सकते हैं कि बहुत सारे सीरियलों का उसके बाद निर्माण शुरू हुआ और आप कुछ एक सीरियल के नाम आप याद कर सकते हैं, जैसे बुनियाद, जुनून, ज़िंदगी, कक्का जी कहन, यात्रा, नुक्कड़, कहाँ गए वो लोग, एक सीरियल का ही नाम था मनोरंजन, हम हिंदुस्तानी, छोटी बड़ी बातें, तेरह पन्ने, राग दरबारी, श्रीकांत, मालगुड़ी डेज और कुछ ऐतिहासिक सीरियल भी बने, बहादुर शाह जफ़र, टीपू सुल्तान, रानी लक्ष्मीबाई। कुछ एक सीरियल थे जो कि हास्य लिए हुए थे, ये जो है ज़िंदगी, रजनी, खानदान और कुछ एक जो धार्मिक सीरियल बने, इन्होंने तो सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिए। जैसे कि रामायण और महाभारत इसमें प्रमुख हैं, उसके बाद कृष्णा, जय हनुमान और बहुत सारे आए। लेकिन रामायण और महाभारत ने एक रिकॉर्ड बना दिया और अभी भी कोरोना के समय में जब ये इनका पुनः प्रसारण हुआ तो उसने फिर एक बार रिकॉर्ड तोड़ लोगों ने देखा इसको और बहुत पसंद किया गया। बहुत सारे घरों में जिनको बच्चे थे फोर्थ में, फिफ्थ में, जिन्हें कहानी नहीं पता थी रामायण महाभारत की, उन्होंने भी देखा। और इस तरह से आप कह सकते हैं कि धारावाहिक में, मनोरंजन में धारावाहिक जो है, ये मुख्य रूप से बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं।
तो आप ये कह सकते हैं। दूसरा धारावाहिक की अगर बात करें तो एक और धारावाहिक का नाम आप याद कर लें। ये भी जुलाई के महीने में आया था, तीन जुलाई 2000 को। इस धारावाहिक का नाम था क्योंकि सास भी कभी बहू थी। ये ऐसा सोप ओपेरा था जो कि 2000 से लेके और 6 नवंबर 2008 तक चला। मतलब लगभग आठ वर्ष तक ये सीरियल चला और बहुत ही पॉपुलर हुआ। इसके लगभग 1833 एपिसोड आए। 1833 एपिसोड। और इसमें जो जिन लोगों ने काम किया, ये सीरियल इतना ज़्यादा पॉपुलर हो गया कि ये सीरियल और एक गेम शो कौन बनेगा करोड़पति, जिससे कि अमिताभ बच्चन ने प्रस्तुत किया था, जिसका कि ब्रिटेन से लिया गया था, who want to be millionaire का ये हिंदी रूप था। और ये दोनों उस राह में इन दोनों सीरियल्स ने बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़े और यहाँ तक हुए कि जो भी इसको प्रसारित कर रहा था स्टार प्लस, उस चैनल के मन में पेड चैनल करने का विचार आया और उसने इस चैनल को पेड कर दिया। 2000 में ये भी 3 जुलाई 2000 को ही रिलीज़ किया गया था, प्रसारित प्रसारण शुरू हुआ था इसका। तो इसने भी रिकॉर्ड बना दिया और इस तरह से इन दोनों सीरियलों की वजह से स्टार प्लस ने उस चैनल के पैसे लेने शुरू करे और इसकी लोकप्रियता ने, इसने भी लोकप्रियता के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। तो आप ये कह सकते हैं कि टेलीविज़न कार्यक्रम का एक जो बड़ा है कि मनोरंजन प्रदान करना और उसमें भी सीरियल का अपना एक बहुत बड़ा रोल होता है। इसके अलावा और भी है, अब तो बहुत सारे चल गए हैं, रियलिटी शोज़ आ गए हैं, जैसे कि इंडियाज़ गॉट टैलेंट आ गया है या आपका डांस इंडिया डांस आ गया है। रियलिटी शोज़ में अगर आप बात करें तो बहुत सारे जैसे बिग बॉस है। बिग बॉस एक अपने आप में काफ़ी ज़्यादा लोगों ने देखा और इसके कई सारे संस्करण प्रसारित हो चुके हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि अलग अलग फॉर्मेट को कि लोग बोर ना हो जाएँ, इसलिए समय समय पर मनोरंजन प्रदान करने के लिए अलग अलग फॉर्मेट बनाए गए अलग अलग तरह से उसको प्रसारित किया गया, जिससे क्या हुआ, कभी गेम शो देखा, कभी टैलेंट हंट शो देखा, कभी रियलिटी शो देखा, कभी सीरियल देखा। तो इस तरह से लोग एक ही तरह के कार्यक्रम देख के ऊब ना जाएँ, इसलिए तरह तरह के कार्यक्रम प्रसारित करे गए मनोरंजन प्रदान करने के लिए। और ये बहुत सारे अलग अलग सोच को ध्यान में रखकर ये करे गए थे तो ये खूब चले। दूसरे तरह के वो कार्यक्रम होते हैं जैसे कि जो कि लोगों को शिक्षित करने के लिए बनाए जाते हैं। इसका उद्देश्य होता है कई बार इंटरव्यू के माध्यम से या दूसरी, दूसरों तरह से लोगों को शिक्षित किया जाता है।
उदाहरण के तौर पे आप ये कह सकते हैं कि दूरदर्शन या जो टेलीविज़न की शुरुआत हुई थी भारत में, साइट अभियान में यह कहा गया था सन उन्नीस सौ उनहत्तर 1969 में। तो उसमें यूनेस्को के विशेषज्ञों ने कहा कि भारत में टेलीविज़न की संभावनाओं पर एक रिपोर्ट प्रसारित की थी, एक रिपोर्ट दी थी और उसमें कहा था कि टेलीविज़न के विकास को भारत के विकास के साथ जोड़ दिया जाना चाहिए। और उसी रिपोर्ट को आधार बनाकर 1975 में 1975 में भारत में साइट प्रायोगिक तौर पर आरंभ किया गया। साइट को अगर आप हिंदी करें तो कह सकते हैं कि उपग्रह आधारित शैक्षिक टेलीविज़न प्रसारण, सैटेलाइट इंस्ट्रक्शनल टेलीविज़न एक्सपेरिमेंट। तो ये टेलीविज़न के माध्यम से शिक्षित करने के लिए साइट प्रोजेक्ट शुरू हुआ था और ये 1 अप्रैल 1975 को ये अभियान शुरू किया गया था और 31 जुलाई 1976, 31 जुलाई 1976 तक यह अमेरिका की नासा के सहयोग से चला। और इसमें किया यह गया था कि सरकार की तरफ से 2400 सामुदायिक टीवी सेट उपलब्ध कराए गए थे गांव-गांव में, और जिसमें कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा, राजस्थान, बिहार और मध्य प्रदेश के 20 जिलों के तेईस सौ उनतीस गांवों में कार्यक्रमों का प्रसारण शुरू किया गया था। तो इसमें किया क्या गया था कि जो गांव में खंड विकास अधिकारी होते थे उनमें एक टेलीविज़न का भवन बनवाते थे और उसमें बैठ के गांव के लोग उन कार्यक्रमों को देखते थे। और इस तरह से आप कह सकते हैं, तो जब भी हम बात कर रहे थे कि लोगों को शिक्षित करने का उद्देश्य या लोगों को अवेयर करने का उद्देश्य, ये जो है बहुत पहले से साइट का उद्देश्य था और भारत में दूरदर्शन को बढ़ावा भी इसी बात से मिला था। अगर साइट की बात करें तो जो उनके मुख्य उद्देश्य थे उसमें था कि भाई ग्रामीणों के लिए प्रसारित किए जाने वाले कार्यक्रमों जैसे परिवार नियोजन, कृषि, राष्ट्रीय एकता, प्रौढ़ शिक्षा, शिक्षक शिक्षण प्रशिक्षण, व्यावसायिक प्रशिक्षण, स्वास्थ्य, रक्षा आदि के बारे में लोगों को शिक्षित करना था। आप जानते हैं बहुत से गांवों में उस समय हॉस्पिटल में प्रसव नहीं कराते थे, जिससे बहुत सारी महिलाओं की मौत हो जाती थी या बाल विवाह हो जाते थे, या आप कह सकते हैं कि बहुत सारे बच्चे पैदा करते थे जिससे कि जनसंख्या वृद्धि तो होती थी, साथ में उनकी आर्थिक स्थिति भी कमज़ोर होती थी। तो लोगों को शिक्षित करने के लिए टेलीविज़न की शुरुआत भारत में की गई। तो इस तरह के कार्यक्रमों को भी बनाए गए कि लोग शिक्षित हो सकें।
इसमें कुछ चैनल भी, अब तो आप देख रहे हैं कि कुछ चैनल भी लॉन्च किए गए हैं, ज्ञान दर्शन है, इग्नू ने कई चैनल लॉन्च किया है, बहुत सारे और विश्वविद्यालयों ने अपना चैनल स्टार्ट किया है, कुछ करने जा रहे हैं कि उपग्रह के माध्यम से भी आपको वीडियो कार्यक्रम या टेलीविज़न कार्यक्रम इसके लिए बना के आपको शिक्षित करें। तो आप ये कह सकते हैं कि टेलीविज़न के लिए ये कार्यक्रम भी बनाए जा रहे हैं जो कि लोगों को एजुकेट कर रहे हैं और इसके अलावा अवेयर करना। अवेयर करना भी टेलीविज़न जागरूकता लाना या अवेयर करना भी टेलीविज़न दर्शकों को जागरूक करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो आप कह सकते हैं कि टेलीविज़न कार्यक्रमों का एक बड़ा उद्देश्य लोगों को अवेयर करना भी है और इसमें भारत की जनता को टेलीविज़न के माध्यम से जागरूक किया जाता है और समाज व समसामयिक मुद्दों और समस्याओं के बारे में उनको बताना, है ना? तो ये कार्यक्रम भी बहुत पसंद किए गए और लोगों में जागरूकता के लिए बहुत बड़ा, कई तरह से जागरूकता देने की कोशिश की जा रही है। आजकल जो कार्यक्रम बहुत लोकप्रिय हैं, उनमें जैसे सावधान इंडिया क्राइम पेट्रोल है, जो लोगों को क्राइम से बचाने का काम करते हैं, क्राइम के प्रति क्राइम के प्रति अवेयर करने का काम करते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि इस तरह के कार्यक्रम भी खूब चल रहे हैं। इसके अलावा अन्य कार्यक्रम समाचारों के माध्यम से भी लोगों को जागरूक किया जाता है। तो इसके बारे में डिटेल्ड में आगे जब हम कार्यक्रम की बात करेंगे तो करेंगे। इसके अलावा इन्फॉर्म करना, इन्फॉर्म तो कर ही रहा है। इसमें सबसे बड़ा जो है इन्फॉर्म करने का वो समाचार है, टेलीविज़न न्यूज़ चैनल है, जिनके माध्यम से जागरूक करेंगे। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि हम धीरे धीरे एक एक चीज़ों को अलग अलग तरह से लेते जाएँगे कि किस तरह के कार्यक्रम किस तरह की चीज़ों के लिए उपयोगी हैं। जैसे प्रचार करना है तो एडवर्टीज़मेंट भी आप कह सकते हैं, किसी उत्पाद या सेवा का प्रचार करना। तो इस तरह के टेलीविज़न कार्यक्रम भी बनते हैं जिन्हें कि टेलीविज़न ऐड कहते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि बहुत सारे इसके प्रारूप हैं। तो अब हम बात करेंगे कि एक बार फिर से प्रारूप के बारे में इसको हम समाप्त कर लेते हैं कि इसमें जो टेलीविज़न कार्यक्रम है, इनकी दो श्रेणियों में आप बांट सकते हैं। अगर मोटी मोटी बात करें तो पहली श्रेणी में वो कार्यक्रम आते हैं जो पूर्णतः काल्पनिकता के आधार पर होते हैं, फिक्शंस होते हैं। और दूसरी श्रेणी आप कह सकते हैं उन कार्यक्रमों की जो वास्तविकता के आधार पर बनाए जाते हैं। अगर हम बात करें कि पहली श्रेणी जो है और पहली कैटेगरी, फर्स्ट कैटेगरी की, जो काल्पनिकता आधारित है, यानी फिक्शनल कार्यक्रम है, तो आप उसमें कह सकते हैं कि ये धारावाहिक लघु फ़िल्में जो शॉर्ट फिल्म्स आती है, लघु फ़िल्में आती है। वास्तविकता पर बनाए जाने वाले कार्यक्रमों की बात करें तो समाचार बुलेटिन है, डॉक्यूमेंट्री है, साक्षात्कार है, परिचर्चा है, गेम शो है, रियलिटी शो है, टैलेंट शो है है ना? तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि दो तरह के कार्यक्रमों को आप कह सकते हैं। पहला जो वास्तविकता के आधार पर बनाए जाते हैं और दूसरा जो कि फिक्शन या कल्पनाशीलता के आधार पर बनाए जाते हैं। तो ये तो बात हो गई इन कार्यक्रमों की। अब किसी टेलीविज़न कार्यक्रम को निर्माण करने से पहले क्या क्या चीज़ें हमें देखनी है या क्या क्या उसके महत्वपूर्ण पहलू हैं, उनमें बात कर लें कि अगर हमें कोई टेलीविज़न कार्यक्रम निर्माण शुरू करना है तो हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। तो हमारी सोच सबसे पहले ये होती है कि हम किसके लिए बना रहे हैं, हमारा उद्देश्य क्या है, हम ये कार्यक्रम किसके लिए बना रहे हैं। हम मनोरंजन के लिए बना रहे हैं, शिक्षा देने के लिए बना रहे हैं, हमारी लक्षित जनता क्या है, टारगेट ऑडियंस, हम किसको शिक्षा देना चाहते हैं या किसको, किसका मनोरंजन करना चाहते हैं। उसमें भी अलग अलग कैटेगरी है, बच्चों के लिए बना रहे हैं, फैमिली के लिए बना रहे हैं, युवाओं के लिए बना रहे हैं, बुज़ुर्गों के लिए बना रहे हैं, महिलाओं के लिए बना रहे हैं। तो उसमें भी बहुत सारी कैटेगरीज है। तो सबसे पहले हमें ये निश्चित करना होता है कि हम कौन सा कार्यक्रम बना रहे हैं, किसके लिए बना रहे हैं, कहाँ प्रसारित होगा। और अगर मान लीजिए जैसे किसी व्यक्ति ने डिसाइड किया कि हमें एक फिक्शनल या मनोरंजन मनोरंजन फ़िल्म बनानी है, मनोरंजक फ़िल्म बनानी है, या हमें एक सीरियल बनाना है। अगर किसी ने ये डिसाइड कर लिया कि हमें एक सीरियल बनाना है तो सीरियल बनाने के लिए उसके पास कोई आलेख होगा, कोई कहानी होगी, कोई आइडिया होगा कि किस पे बनाना है, समाज के किस वर्ग को हम उस कहानी के पात्रों के रूप में प्रस्तुत करें। तो इन सारी चीज़ों को आप कह सकते हैं कि हमारे पास एक आइडिया होगा, आइडिया कि हमें क्या बनाना है, उसके बाद हमारे पास एक आलेख होगा। आलेख मतलब कि हमारे पास एक रिटर्न, या आप कह सकते हैं हमारे पास एक प्रारूप ऐसा होगा स्क्रिप्ट का, जिसके आधार पर हम आगे की बात कर सकते हैं। तो इस तरह से जब हम कोई टेलीविज़न के कार्यक्रम बनाते हैं तो सबसे पहले हमारे पास रिटर्न में एक स्क्रिप्ट होनी बहुत ज़रूरी है, जिसके आधार पर हम आगे काम करते हैं। तो चूँकि लेक्चर काफ़ी लंबा हो रहा है तो अब हम इसे दूसरी क्लास में लेंगे, है ना। और वीडियो के जो वीडियो प्रोडक्शन है, वीडियो कार्यक्रम निर्माण है और वीडियो कार्यक्रम के जो चरण है, उसके बारे में हम बात करेंगे अगली क्लास में। नमस्कार।